नोहर क्षेत्र के किसानों की जमीन की नीलामी रुकवाने की मांग को लेकर भूमि विकास बैंक के आगे आम आदमी पार्टी का धरना आज भी जारी रहा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर पार्टी कार्यकर्ताओं ने धरना स्थल पर ही श्रद्धासुमन अर्पित किए। आम आदमी पार्टी के धरने की गूंज अन्य कस्बों में भी पहुँच रही है। शुक्रवार को श्री गंगानगर जिले से भी कुछ किसान धरना स्थल पर पहुँचे। उधर पार्टी के पदाधिकारियों का कहना है कि किसानों की जमीन किसी भी कीमत पर नीलाम नहीं होने दी जाएगी। इसके लिए जरूरत पड़ी तो आंदोलन को और तेज किया जाएगा।
आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती पर उनका स्मरण करके आम आदमी पार्टी के हमारे जो साथी हैं, वो धरना स्थल पे बैठे हैं। जिस तरीके से नेताजी ने अंग्रेज़ों की ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ और शासकों के खिलाफ जो सामाजिक दासता थी, उसको मिटाने का जो बीड़ा उठाया था और इस संकल्प को पूरा करने के लिए उन्होंने आज़ाद हिंद फौज का जो गठन किया था, आज़ाद हिंद फौज के जितने भी वीर सैनिक हैं, वो सब आज जाने अनजाने में उनका नमन किया जा रहा है। नेताजी के साथ साथ आज़ाद हिंद फौज के सभी जो सिपाही हैं, चाहे वो आज ईश्वर की दया से जिंदा है या वीरगति को प्राप्त हो चुके हैं, उन सभी का स्मरण किया गया है। चूँकि आज ये धरना स्थल पे नेताजी का सम्मान है, वो पूरे गाजे बाजे के साथ होना चाहिए, लेकिन जिस तरीके की परिस्थितियाँ हैं, उन परिस्थितियों को देखते हुए हमने यह तय किया गया है कि जिस तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा या अंग्रेज़ों के द्वारा या शासकों के द्वारा जनता का शोषण किया जा रहा था, उसी तरीके से आज की जो सरकारें हैं वो भी जनता का दमन करती है, जनता का शोषण करती है और विशेष करके किसान की जो परिस्थितियाँ हैं वो बिल्कुल ही किसान के विपरीत हैं और सरकारें किसानों को ख़त्म करने पर तुली है। इसलिए हमारा ये आंदोलन जो है वो आज नेताजी को समर्पित है और नेताजी जो है उनके बताए हुए मार्ग पर किसान चलेगा, उसका अनुसरण करेगा। जय हिंद, जय भारत।